Hello guys, welcome you all again. I hope कि आपने जो 180 डेज का Hollistic Plan जो मैंने बनाया था वो वीडियो आपने देख लिया होगा और उसकी जो सीट है जो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दी थी वो आपने डाउनलोड कर ली होगी और अपना प्लान उसके अकॉर्डिंगली आपने बना लिया होगा। और मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि इन 3 4 5 दिनों में आपने अपने रिसोर्सेस, जो आप सोर्सेस यूज कर, करेंगे, जो रिसोर्सेस आपके रहेंगे वो आपने ले लिए होंगे, कवर अप कर लिए होंगे कि जो आपको, जो आपको बुक चाहिए होगी या जिस बुक से आप पढ़ोगे वो आपने डिसाइड कर लिया होगा, ठीक है। I think coaching वोचिंग भी आपने ज्वाइन कर ली होगी, जो भी है, ठीक है। कुछ सब्जेक्ट आपने स्टार्ट कर भी दिए होंगे। तो आ, मैं ये सब आपसे उम्मीद करता हूं कि आप अभी तक कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि अब हमारा कल से प्लान हो रहा है स्टार्ट। जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था, हर एक सब्जेक्ट की प्रॉपर आपको स्ट्रेटजी मिलेगी, प्रॉपर डेली टारगेट्स मिलेंगे, ठीक है, कब से कब तक हमें उसको खत्म करना है। तो हमारा जो 180 Days Hollistic Plan है ये फिफ्थ जुलाई 2024 से स्टार्ट कर रहे हैं हम इसे, ठीक है, और एंड कब करेंगे? दिसंबर 2024 के अराउंड, थर्टी फर्स्ट दिसंबर या फिर 4-5 तारीख जनवरी तक जा सकता है, उसमें कोई इशू नहीं है। और उसके बाद हम किसकी तैयारी करेंगे? उसके बाद हम करेंगे स्पेसिफिकली प्री की तैयारी, ठीक है। जब भी नोटिफिकेशन आएगा, I think नवंबर दिसंबर में नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंगली मैं प्लान आपको दे बता दूंगा। जब तक आप इस प्लान को, इस प्लान पर स्टिक कीजिए। 180 डेज में कोचिंग के साथ आप इस प्लान को फॉलो कर सकते हैं, कोचिंग आप लेते रहिए, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और कुछ इस प्लान थोड़ा मैंने बताया कि फ्लेक्सिबल है, आप अपने हिसाब से चेंज कीजिए। मैं चाहता हूं कि आप सबसे पहले पॉलिटी प्लस इकोनॉमी, ये दोनों सब्जेक्ट आप खत्म करें। अगर ये आपने खत्म कर लिया, आपको करंट अफेयर बहुत प्रॉपरली समझ में आएंगे, बहुत सारी चीजें आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। ये दो टॉपिक ऐसे मान लीजिए एक तरह से फाउंडेशन है आपके सभी सब्जेक्ट का। Got my point? तो अब और इससे पहले मैंने आपके लिए एक वीडियो डाला था, अभी कल ही डाला है I think, polity का, polity M P I Q analysis का एक मैंने पेपर एनालिसिस किया इसमें 2022, 20 का, 21 का एंड 22 का। ये मैं चाहता हूं आपने देख लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो पहले इसको जाके देखो, क्योंकि इसके बिना आप बहुत पीछे रह जाओगे। अगर इस वीडियो को आपने देख लिया ना, आपके मिनिमम 100 मार्क्स तो मेंस में ऐसे ही बढ़ जाएंगे आपके। मिनिमम 100 मार्क्स सोचो मेंस में बहुत ज्यादा बढ़िया बात होती है, रैंक डिसाइड करती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मैंने एक ऐसा एनालिसिस किया है जो Generally लोग इग्नोर कर देते हैं, उसको फॉलो नहीं कर पाते, देख नहीं पाते। आप सोच रहे होंगे आधे घंटे का वीडियो कौन टाइम वेस्ट करे, तो भाई कोई वीडियो देखो मत देखो, इस वीडियो को पॉलिटी पीआईक्यू का मैंने एनालिसिस किया, इसको जरूर देखो, ये मेरा रिकमेंडेशन है। ओके, now अब हम क्या करेंगे कि मैं आपकी कैसे कैसे मदद करूंगा ये मैं आपको पहले बता देता हूं। How will I help you. Overall plan already मैंने डाल दिया आपके लिए, अपलोड कर दिया है, ठीक है।
सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटेजी ये मैं आपके लिए बनाऊंगा। आज हम किस किस की बना रहे हैं, पॉलिटी की बना रहे हैं। आपको टारगेट्स मिलेंगे, डेट वाइज टारगेट मिलेंगे कि इतने दिन के अंदर ये खत्म करना है। इसके अंदर आपको करंट अफेयर भी इंक्लूडेड रहेंगे, टेस्ट भी इंक्लूड रहेंगे, हर चीज में आपको टारगेट दूंगा। अभी देखो जब मैं प्लान बताऊंगा, देखो यहाँ पे मैंने जो प्लान बनाया है आपके लिए, ये यहाँ पे ये पॉलिटी, पॉलिटी का व्हाट टू स्टडी, अप्रोच क्या रहेगा सब्जेक्ट का, शेड्यूल क्या रहेगा, किस तारीख से किस तारीख तक हमें पॉलिटी खत्म करना है, 22 डेज में सेक्शनल टेस्ट कब देना है, करंट अफेयर डे कौन सा रहेगा, कैचअप डे कौन सा रहेगा, ये सब कुछ मैंने आपको बताया, कितने घंटे में पढ़ना है, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो में पता चल जाएंगी। ठीक है, चलिए, और मंथली एमपी करंट अफेयर्स ये मैं आपके लिए एक वीडियो बना दिया करूंगा, 3 से 4 घंटे का एक वीडियो होगा। आप किसी भी दिन एक दिन उठा के करंट अफेयर को दीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, फिर इसका रिवाइज करते रहिएगा, आपका करंट अफेयर की टेंशन मैं खत्म कर दूंगा एमपी के करंट अफेयर्स की। ठीक है, नेशनल करंट अफेयर देख लेना यार, वो आ, मैं देखता हूं क्या कर सकते हैं उसके लिए। और ये मैं फॉलो करूंगा दृष्टि की, किसकी, दृष्टि की जो मंथली कंपाइलेशन आती है ना मंथली, जब भी वो आएगी मैं उसके 2-3 दिन के अंदर अंदर आपके लिए एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा मंथली कंपाइलेशन का। ठीक है, दृष्टि की, इसमें 20 से 22 टॉपिक होते हैं पूरे मंथ के, और वो हम अगर अच्छे से कवर कर लेंगे तो जून ऑनवर्ड्स, कहां से मैं कवर करूंगा, जून ऑनवर्ड्स। अब इस महीने की जो आएगी ना जून की, जून ऑनवर्ड्स मैं आपको सारे जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, और जब लास्ट में जाके होल ईयर के जो एग्जाम पीडिया वगैरह की करंट अफेयर आते हैं वो भी मैं आपके लिए पूरा कवर कर दूंगा। आप इसकी बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, इसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूं। अब ये सारी जिम्मेदारी तो मैंने आपसे ले ली, ओके, और भी बहुत सारी चीजें जो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ये चीजें तो मैं आपको दूंगा ही दूंगा। हम्म, मेरी एक्सपेक्टेशन क्या है आप लोगों से, ट्रस्ट द प्रोसेस, मतलब आपको एक ना एक स्ट्रेटेजी तो बनानी होगी और उस पर भरोसा करना होगा। ठीक है, आप कभी कभी फॉलो नहीं कर पाते, अगर आपने 80% भी फॉलो कर लिया ना प्लान को, my dear friends, you can easily clear pre plus mains. Yes, pre plus mains easily. तो follow this plan, trust my process, जो मैं बता रहा हूं उस पर ट्रस्ट कीजिए, थोड़ा सा भरोसा आपको दिखाना पड़ेगा। और एक दो महीने में आपको इसका रिजल्ट नहीं दिखेगा तो आप खुद समझ जाएंगे कि मुझे फॉलो करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट मेरी एक्सपेक्टेशन आपसे क्या है, हार्ड वर्क एंड कंसिस्टेंसी। भैया इसके बिना आप कोई भी एग्जाम कभी क्लियर नहीं कर सकते। अगर आप में डेडिकेशन नहीं है, हार्ड वर्किंग, आप हार्ड वर्क नहीं कर सकते, आप दोपहर में नहीं जग सकते, कॉफी पी पी के जगो पर जगना है तो भाई फिर राम भरोसे हैं सारी चीजें। आप बस सपना देखते रहिए, अपने माँ बाप की उम्मीदों पर पानी फेरते रहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Even on difficult days stick to the plan. Difficult days में भी आपको प्लान से स्टिक करना है। मान लो आपने किसी वजह से 2 दिन नहीं पढ़ पाया तो उसको आपको कैचअप करना है एनी how, भले ही आपको 8 घंटे आप डेली पढ़ रहे हो, उसकी जगह 12-12 घंटे आपको पढ़ना पड़े, ठीक है, कैसे भी करके आपको प्लान को कैचअप करना है। और कैचअप कब कैसे किया जाता है, उसके लिए स्मार्ट स्टडी की जाती है। कभी-कभी आपको, आपको खुद नोट्स नहीं बनाने, आपको कहीं से नोट कलेक्ट करने हैं, आपको इंटरनेट का यूज करना है, सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है और आपके नोट्स तैयार। ठीक है, तो स्मार्ट वर्क करना है। डिफिकल्ट डेज में भी आपको प्लान को नहीं छोड़ना है, याद रखो। ट्रैक योर प्रोग्रेस, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि प्रोग्रेस को कैसे ट्रैक करते हैं। और इसके लिए आज ही मैं आपको या कल तक मैं एक एक्सेल सीट प्रोवाइड कर दूंगा आपको, उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा। उसमें डेली का कि ये पॉलिटी के 22 जो 22 दिन है उसके अंदर क्या क्या डेली किया, कितने आवर्स हमने स्टडी की, कितने आवर्स हमने स्टडी की, ये कैसे कैलकुलेट करोगे कितने आवर्स स्टडी की। स्टॉप वॉच से पढ़ना है, किससे पढ़ना है, स्टॉप वॉच। आप स्टॉप वॉच का एक बार यूज करके देखिए और इसका इफेक्टिविटी इफेक्ट देखिएगा कितना जबरदस्त होता है आपके ऊपर। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, मैं ऑलरेडी बता रहा हूं आपको, लेकिन इतना आपको करना है, आपके आवर्स काउंट करने हैं, स्टॉप वॉच जो मैं एक्सेल सीट दूंगा उसमें आवर्स डेली का आपको क्या पढ़ना है वो सारी चीजें उसमें इंक्लूड रहेंगी, मतलब वो आपको लिखना है डेली का कि उसके अंदर आप आज क्या पढ़ रहे हो, कल क्या पढ़ रहे हो, ठीक है, और डेली आवर्स लिखने हैं। टिल नाउ अभी तक मैंने क्या किया आपके लिए, Hollistic Plan बना दिया 180 डेज का, ऑलरेडी अपलोडेड, टेलीग्राम चैनल पर अपलोडेड है, वीडियो इस भी इसका डला हुआ है, वो आप जाके चेक कर सकते हैं। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वो आप जाके देख लीजिएगा। हम्म एनालिसिस पीआईक्यू पॉलिटी का मैं ऑलरेडी एनालिसिस पीआईक्यू का कर चुका हूं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। बिना पीआईक्यू के एनालिसिस के मैदान में मत उतर जाइएगा, ये पहले देखो, डन है ऑलरेडी, मेरा कल वीडियो डाला था। सबसे पहले ये देखो Hollistic Plan, उसके बाद ये देखो अगर तक अभी तक आपने नहीं देखा है तो। फिर टुडे आज मैं क्या बताने जा रहा हूं, polity twenty twenty two days study, ये आज का टारगेट है, ठीक है, कि 22 दिन की हमारी स्टडी क्या रहेगी। अब 180 Days Hollistic Plan में 20 days polity strategy, phase one जो Hollistic Plan मैंने बनाया था उसमें फेसेस थे, आपको पता है फेज वन, फेज टू, फेज थ्री। तो पहले फेज कितने दिन का था, 45 डेज का। 45 डेज में हमको क्या कंप्लीट करना है, हमें अपनी पॉलिटी कंप्लीट करनी है और इकोनॉमी कंप्लीट करनी है। कई लोग हो सकते हैं एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ें, चार घंटे एक सब्जेक्ट को दिए, चार घंटे दूसरे सब्जेक्ट को दिए। कई कई लोग होते हैं कि नहीं, पहले उनको लगता है कि नहीं मैं पॉलिटी खत्म करूं फिर इकोनॉमी खत्म करूं। तो जैसा भी आपको लगे आप तैयारी कर सकते हैं। मैं आपको पॉलिटी की आज आ, ये स्ट्रेटजी मैं बता रहा हूं कि किस तरह से आपको पॉलिटी खत्म करनी है, कहां कहां से पॉलिटी खत्म करनी है, और इकोनॉमी मैं कल या परसों तक इकोनॉमी का भी आपको स्ट्रेटजी वीडियो मिल जाएगा। तो दोनों के स्ट्रेटजी वीडियो आपको मिल जाएंगे एक दो दिन के अंदर ही अंदर, और आप उसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद स्टिक रह सकते हैं। चलिए अब पॉलिटी के अंदर आप बात करें, यह पॉलिटी का स्टार्ट हो जाएगा। अब सब यहां से आपकी प्रॉपर स्ट्रेटजी स्टार्ट है, ठीक है। व्हाट टू स्टडी, क्या आपको पढ़ना है ये जानना। देखो सबसे पहले तो यही जानना इंपॉर्टेंट है कि what to study, static plus theory, ठीक है। जो भी आपने सोर्स डिसाइड किया है, बुक लिस्ट का वीडियो मैं डाल चुका हूं, आप वो देख सकते हैं किसके लिए क्या सोर्स आप यूज कर सकते हैं। तो आपका जो भी डिसाइडेड सोर्स है वो आपने अभी तक, मैंने यही उम्मीद करता हूं ना कि जो चार पांच दिन मैंने आपको दिए थे उसके अंदर आपने अपना जो सोर्स है उसको फाइनल कर लिया होगा। एक या दो सोर्स रखो, जो भी आप एक सोर्स एक बुक यूज कर रहे हो उसको करो, प्लस आपको इंटरनेट, ठीक है, जो भी बुक प्लस इंटरनेट, ठीक है। इंटरनेट को भी कैसे यूज करते हैं ये भी मैं आपको आगे जाके बता दूंगा। सेकंड, करंट अफेयर पढ़ना है किसका, जून का। पॉलिटी के साथ आपको जून का करंट अफेयर खत्म करना है, इसकी जिम्मेदारी मेरी है, मैंने बोली थी आपको, कोई दिक्कत की बात नहीं। आपको पीआईक्यू खत्म करने हैं, प्री के लास्ट टेन ईयर्स के पीआईक्यू आपको कंप्लीट करने हैं, मेंस के लास्ट फोर ईयर्स के। ओके, ये दोनों पीआईक्यू आपको पहले से ही खत्म करने हैं, इसी जो बीस बाईस दिन है ये इस वाले में। ऑब्जेक्टिव मींस एमसीक्यू, एमसीक्यूज लगाने हैं जो इंडिया के एमसीक्यूज है, मतलब जो कंप्लीट पॉलिटी के एमसीक्यूज है वो किससे लगाएंगे, घटना चक्र की बुक से। और आ, मैं देखता हूं मेरे पास पीडीएफ आई थिंक इसकी पड़ी है घटना चक्र की, वो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। और एमपी की आप कोई भी एक बुक ले लो, पुणे की ले लो, परीक्षा धाम की ले लो, अरिहंत की भी आती है, टाटा मैक्रो हिल्स की भी आती है, ठीक है। और टाटा मैक्रो हिल्स की तो ऑलरेडी जो एमपीजीके की बुक है ना सिक्स्थ एडिशन, वो अभी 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 लॉन्च हुई है मई या जून में ही, ठीक है। और अमेजन और फ्लिपकार्ट दोनों पे आ गई है न्यू एडिशन। मैंने पहले आपको ये रिकमेंड क्यों नहीं की थी टीएमएच की बुक, क्योंकि इसका 2022 का एडिशन था नेट पर जो अमेजन पे, बट अभी इसका 2024 का एडिशन आ गया है, तो आप इसको भी परचेस कर सकते हैं। बहुत प्यारी बुक है, मैंने पढ़ी है ये टीएमएच, ठीक है। टाटा मैक्रो हिल्स की नो योर स्टेट नाम से आई थिंक बुक है एमपीजीके की, आप वो चेक कर लीजिएगा। तो आप कोई भी एक ऑब्जेक्टिव बुक ले लीजिए एमपी के लिए, और एक इंडिया के लिए घटना चक्र वगैरह आप ले सकते हैं। इसमें सारे जो क्वेश्चन आते हैं ऑल ओवर द इंडिया वो कवर हो जाते हैं, हम्म पीएससी लेवल तक, यूपीएससी तक के क्वेश्चन इसमें घटना चक्र में कवर है। तो चलिए ठीक है, अब आपका अप्रोच क्या रहेगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस अप्रोच के बिना आप एक सब्जेक्ट को कंप्लीटली खत्म नहीं कर सकते हैं। क्या अप्रोच रहेगा? सबसे पहले सिलेबस, सबसे पहले सिलेबस। आपको क्या करना है, आप अपने नोट्स तो बनाएंगे ना, थोड़े बहुत तो नोट्स बनाएंगे ही बनाएंगे। तो उस नोट्स में जैसे ये आपकी ए फोर सीट है, सबसे पहले आप यूनिट वन के नोट बना रहे हैं, मान लीजिए यूनिट वन, तो यहां पे आपको सिलेबस लिख लेना है अपने हाथ से। किससे लिखना है? अपने हाथ से। सिर्फ यूनिट वन का लिखो, यूनिट टू पे जाने की अभी जरूरत नहीं पड़ेगी, ओके। और फिर यूनिट वन के बाद आपको उसके नीचे क्या लिखना है, ये देखो, ये थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, यही तो हार्डवर्क आपका मांगता हूं मैं, कि जो मेंस के क्वेश्चन है, प्री के नहीं, मेंस के चार साल के क्वेश्चन जो यूनिट वन में से आए हैं वो आपको यहां पे लिख लेने हैं। एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, सारे क्वेश्चंस यहां पे लिख लेने हैं, या फिर उनका एक एक वर्ड लिख लेना है कि किस किस टॉपिक में से वो आए हैं, वो टॉपिक लिख लेना है कि ये क्वेश्चन आया है या इस टॉपिक में से वो क्वेश्चन आया है, तो यहां सारे आपको क्वेश्चन लिख लेने हैं। तो एक या इसके अपोजिट साइड दो पेज पे आपका इतना काम हो जाएगा, ठीक है। यहां भी देखो लिखा है कि आपको पीवाईक्यू करने हैं प्री और मेंस के, राइट बिलो सिलेबस। मेंस के पीवाईक्यू ऑलरेडी मैं आपको वीडियो बनाई चुका हूं, आपको पता ही है, पॉलिटी का पीवाईक्यू एनालिसिस कर चुका हूं ना। मेंस के पहले आप देख लीजिएगा, लास्ट टेन ईयर्स के सॉल्ट किसी के भी खरीद लो। आपको क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ो, ठीक है, आंसर ना आए कोई बात नहीं, लेकिन सिलेबस पढ़ने के बाद सबसे पहले आपको पीवाईक्यू सॉल्व करने हैं। आप कहोगे सर पीवाईक्यू कैसे सॉल्व हो जाएंगे, मैं तो बिगनर हूं, मैंने तो पढ़ा ही नहीं है कुछ। आप बिल्कुल मैं मानता हूं सॉल्व नहीं होंगे, सारे के सारे आपके गलत हो जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको सिर्फ एक ग्लैंस लेना है। क्या लेना है? जो पीवाईक्यू है इसका ग्लैंस लेना है।
मतलब एक बार बस पेज पलट के देखने हैं कि किस किस टॉपिक पे पीआईक्यू आ रहे हैं, किस किस तरह के क्वेश्चंस हमारे पास बन रहे हैं, ठीक है। ओवरऑल मुश्किल से आपका एक या दो घंटे का काम रहेगा। कितने घंटे का काम रहेगा? एक या दो घंटे का। सौ या दस साल में कितने क्वेश्चन आएंगे? अगर हर साल दस भी आए हैं, बारह भी आए हैं, तो सौ सौ सवा सौ क्वेश्चनों के आसपास आएंगे आपके, ठीक है। तो एक बार आपको एक दो घंटे बैठ के ये देख लेना है। कल ही ये चीज कर लो, सिलेबस लिख लो, मेंस का, मेंस के सारे जो पेपर्स हैं वो उठाओ, मैं आपको अपलोड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, आपको मेंस के सारे पेपर मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत सारी चीजें उस पर आने वाली हैं, ठीक है। उसके बाद मेंस के क्वेश्चन लिख लिए, फिर आप जो प्री के क्वेश्चंस हैं लास्ट टेन ईयर्स के, वो एक बार ग्लैंस कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको करना है जो भी आप बुक रेफर करना है वो पढ़ो, या फिर लेक्चर, या फिर लेक्चर देख लो, ठीक है। आप कोचिंग के लेक्चर्स पे डिपेंड हो, कोई बात नहीं भैया, टाइम लगेगा, मैंने ऑलरेडी बोल दिया है, अगर आप उस पर डिपेंड रहेंगे तो बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाएगी, आप उनको देखते रहो। लेकिन अगर आप कोई बढ़िया सी मैराथन देख लो, किस पे? यूट्यूब पे, यूट्यूब पे लगभग, या लक्ष्मीकांत की मैराथन देख लो, ठीक है, उस पर आपको लगभग दस से बारह घंटे की मैराथन बहुत सारी मिल जाएंगी। दस से बारह घंटे की जो पॉलिटी की है उसमें सारे बेसिक्स आपके क्लियर हो जाएंगे, सारे के सारे बेसिक्स जितने होते हैं दस से बारह घंटे में। ये आप दो दिन में खत्म कर सकती हो इजीली, दो दिन में खत्म, सारे बेसिक्स क्लियर। अब आपका बहुत ईजी हो जाएगा पढ़ना। या फिर आप टॉपिक वाइज भी पढ़ सकते हो। कैसे कि देखो लक्ष्मीकांत के वीडियोस पड़े हुए हैं, लक्ष्मीकांत के बुक के, पॉलिटी की बुक के वीडियोस पड़े हुए हैं यूट्यूब पर टॉपिक वाइज, मतलब उसके टॉपिक वाइज का मतलब है चैप्टर वाइज। जैसे कि फंडामेंटल राइट्स का कोई चैप्टर है तो उसका एक वीडियो है, फंडामेंटल ड्यूटीज का एक अलग वीडियो है, ठीक है, प्रियम्बल का एक अलग वीडियो है। तो ये भी आप फॉलो कर सकते हैं, ये भी देख सकते हैं। तो आप फंडामेंटल राइट्स का वीडियो देख लिया, बस उसके नोट्स तैयार हमारे, ओवरऑल हमारा प्लान सक्सेस। तो आप ये कर सकते हैं। बाकी आपको कोचिंग पे डिपेंड रहना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप कोचिंग, और जो आपने कोचिंग ज्वाइन की है वो कैसे ज्वाइन की है पता नहीं, उसमें जनरली आपको क्या रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिल जाते हैं, आप उन पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा जो रिकॉर्डेड वीडियोस हैं, ठीक है। क्योंकि पॉलिटी वगैरह में कुछ यार करंट होता ही नहीं है, आपको क्या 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 ही मतलब है जो आप लाइव क्लासेस देखनी है। लाइव क्लासेस देखोगे आप, मैं गारंटी दे रहा हूं आप मार्च अप्रैल तक भी अपना सिलेबस खत्म नहीं कर पाएंगे और फंस जाएंगे। क्या मतलब है, आपको मेंस प्री निकालना है ना यार, एक बार में हिट करो ना, क्यों बार बार आपको प्री देना है? एक बार में हिट करो, एक बार में हिट करने के लिए 180 डेज में आपको सिलेबस खत्म करना है, करना है तो करना है, बात खत्म। तो और करने के लिए क्या करना चाहिए वो सारी चीजें आपको सोचनी है। आपको रिकॉर्डेड लेक्चर देखो, डाउट हो मुझसे पूछो ना यार, क्या दिक्कत है। आप किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी डाउट हो आप मेरे कमेंट बॉक्स में डाल दो, आप टेलीग्राम चैनल पर डाल दो, आपको उसका आंसर मिलेगा। ओके, उसकी आप टेंशन मत लीजिएगा। अगर कहीं पे मुझे लगेगा तो मैं जो भी आपका क्वेश्चन होगा सिर्फ एक क्वेश्चन के लिए मैं वीडियो बना दूंगा दो चार मिनट का, सिर्फ आपको वो टॉपिक समझाने के लिए, ठीक है। तो उसकी आप टेंशन मत लीजिए। देखो मेरे पास टाइम नहीं है ना, मेरे पास टीम है कि मैं आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ा सकूं या इतना सारा आपके लिए कंटेंट इकट्ठा कर सकूं। नहीं तो आपको मैं बता रहा हूं पीडीएफ नोट्स बनाने तक की आपको जरूरत नहीं पड़ती। मेरे जो नोट्स हैं वो थोड़े पुराने हैं, सिलेबस थोड़ा चेंज हुआ है, मैंने उनको कंपाइल प्रॉपरली किया नहीं है, तो दैट्स वाई प्रॉब्लम है। नहीं तो मतलब मैं आपको प्रोवाइड करता ना, आप देखते कि क्या चीजें होती हैं, कैसे होती हैं, कैसे पढ़ा जाता है चीजों को। ओके, वो मैं आपको धीरे धीरे प्रोवाइड कर दूंगा, पर उसकी टेंशन मत लीजिए आप बिल्कुल। फिर बुक और लेक्चर आपने कंप्लीट किया, जो भी टॉपिक कंप्लीट किया उससे रिलेटेड उसके एमसीक्यू और पीवाईक्यू आपने वहीं पर सॉल्व कर लिए। अब देखो यहाँ पे पीवाईक्यू ग्लैंस किया, यहाँ पे आपको सॉल्व करना है। जो चैप्टर पढ़ा पीआईक्यू एमसीक्यू वहीं पर लगाए, खत्म कहानी, वो टॉपिक खत्म बिल्कुल पूरी तरह से। अब अगर जरूरत पड़ती है तो आप नोट्स बनाओ, जरूरत पड़ती है तो नोट्स बनाओ, नहीं तो आपको जल्दी सिलेबस खत्म करना है, बुक में ही हाईलाइट करो, कोई टेंशन की बात नहीं है। जब आप टेस्ट लिखोगे ना मेंस के, तब आपकी राइटिंग स्पीड सही हो जाएगी, बिल्कुल चिंता की बात नहीं है। अगर कोई एक सोर्स फॉलो किया है आपने तो, लेकिन आपके पास तीन चार सोर्सेस हैं, जैसे कि लक्ष्मीकांत हुआ, उसमें से कुछ पढ़ना है, नेट पे से कुछ पढ़ना है, तो आप क्या करो, आप सॉरी हैंड रिटन नोट्स मत बनाओ, आप कॉपी पेस्ट करो नेट से, नेट से कॉपी पेस्ट करो, जहां पे लिखना की जरूरत पड़े उतना उतना लिख लो बस। इसके बाद इतना करने के बाद आपको देना है टेस्ट। आपको क्या देना है, आपको देना है सेक्शनल टेस्ट। जो आपने पॉलिटी का पॉलिटी का एक टेस्ट देंगे, खत्म कहानी, पॉलिटी हमारी समाप्त। अब ये 22 दिन के अंदर कैसे करोगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। ये हुआ आपका अप्रोच कि किस तरह से आपको अपने सब्जेक्ट को अप्रोच करना है। और जो मैंने जिस अप्रोच से बताया ना कि पीवाईक्यू पहले एक बार ग्लैंस करने हैं, जब आप करोगे ना, फिर बुक पढ़ोगे, लेक्चर पढ़ोगे, तो आपको समझ में आएगा अच्छा यार ये तो पीवाईक्यू आया था, ठीक है, आपको अपने आप याद आ जाएगा, जो सबकॉन्शियस माइंड है ना उसमें रहता है। तो ये मैंने अप्रोच बहुत सोच समझ के बनाया और इसी से मैं पढ़ता था, ठीक है, तभी चीजें याद होती हैं आपको। अब बात करते हैं शेड्यूल की, जिसका आप इंतजार कर रहे थे कि सर ठीक है वो सब तो ठीक है जो आपने बताई सारी चीजें, कैसे अप्रोच करना है क्या है, अब हमें किस दिन क्या पढ़ना है, कौन सी यूनिट किस दिन खत्म करनी है और कितने दिन में खत्म करनी है। मैंने बोला कल से प्लान स्टार्ट हो जाएगा, ओके, फिफ्थ जुलाई से ट्वेंटी सिक्स जुलाई। कोई अगर इस वीडियो को लेट देख रहा है तो वो लेट भी स्टार्ट कर सकता है, कोई कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस शेड्यूल को उतना ही चेंज कर दे। मान लो कोई पांच दिन लेट देख रहा है, ठीक है, तो फाइव में फाइव जोड़ दो भाई, टेंथ जुलाई से आप स्टार्ट कर दो अपना, टेंथ जुलाई से थर्टी फर्स्ट जुलाई तक, जुलाई थर्टी फर्स्ट का ही होता है ना, देख लेना, चलो थर्टी का होता है, थर्टी फर्स्ट का होता है, ओके। अब ये ट्वेंटी टू डेज का प्लान है। अब ट्वेंटी टू के प्लान में मैंने ये फोर सब सेक्शन में डिवाइड किया है ट्वेंटी टू डेज को। पहला टेन डेज, फिर वन डे, फिर फोर डे और फिर फाइव डे। ये कितने हो गए, ट्वेंटी डेज हो गए। कितने हो गए, ट्वेंटी डेज। दो दिन अलग से रिजर्व है, वो मैं आपको बताऊंगा उस दो दिन में आपको क्या करना है। स्टार्टिंग के टेन डेज मैं आपको यूनिट वन और यूनिट फोर कंप्लीट करनी है। सिलेबस पे भी जाएंगे, मैं सिलेबस को भी अभी डिस्कस कर दूंगा, यहीं के यहीं पे डिस्कस करेंगे पूरे सिलेबस को, ठीक है, कि जो मैं बोल रहा हूं वो कैसे पॉसिबल है। टेन डेज में यूनिट वन एंड यूनिट फोर को कंप्लीट करना है और इसी के साथ आपका जो प्री है ना जितना भी वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा ऑलमोस्ट, ठीक है। थोड़ा बहुत ये सेकंड यूनिट में दिया है, लेकिन आपका यहीं पे दस दिन के अंदर आपका प्री पूरा कंप्लीट हो जाएगा और मेंस का भी आपका बन जाएगा। भाई इससे अच्छी बात क्या है, हमने प्री भी कर लिया, प्री का पॉलिटी का जो है पार्ट और मेंस का भी कर लिया, ठीक है। हम्म नेक्स्ट आपको वन आ, फिर सेकंड यूनिट करना है एक दिन में। आप कहोगे सर एक दिन में सेकंड यूनिट पूरी की पूरी, अभी मैं बताऊंगा ना आपको, आपको हंसी आएगी कितना इजी है। एक दिन क्या आधे दिन में मैं खत्म कर दूंगा उसको। ओके, फोर डेज, चार दिन के अंदर यूनिट थ्री करनी है, फाइव डेज के अंदर यूनिट फोर करनी है। तो कौन सी कौन सी यूनिट हो गई, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ठीक है।
अब यहां पे दो दिन हमारे रिजर्व है, एक दिन आपको सेक्शनल टेस्ट देना है। क्या देना है? सेक्शनल टेस्ट। और जो मैं करंट अफेयर का वीडियो डालूंगा, या तो आप एक दिन डेडिकेट कर दो करंट अफेयर के लिए कि भाई मैं इस दिन करंट अफेयर करूंगा, कोई भी दिन आप ले लीजिएगा, सैटरडे संडे जब मैं डालूंगा आप उसके सेकंड डे ही रख लीजिएगा, ठीक है। उस दिन आप पॉलिटी मत पढ़िएगा, पॉलिटी के करंट अफेयर पढ़ लीजिएगा उस दिन, और आपके नोट्स वगैरह पूरा कंपाइल कर लीजिएगा, ठीक है। या फिर आप सोचो कि नहीं यार मेरा अगर तीन चार घंटे का वीडियो है, मैं डेली आधे घंटे एक घंटे के बाद वीडियो देखूं, ओके, बाकी सेवन आवर अपना पॉलिटी पढ़ूं, तब आपको क्या करना है, जो एक दिन बचेगा ना उसको कैचअप डे कहलाएगा। अगर आपका किसी दिन कुछ प्रॉब्लम होती है, आप नहीं पढ़ पाते, आप पीछे रह जाते हो, तो एक या दो दिन आप कैचअप के लिए ले सकते हो, उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। आगे भी जाकर आपको मैं कैचअप डेज दूंगा, वो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। हर सब्जेक्ट में कैचअप डेज रहेंगे और बीच में एक बड़ा गैप कैचअप डे रहेगा लगभग पांच से सात दिन का, जिसमें आप पूरे के पूरे सब्जेक्ट अगर आपका कोई टॉपिक छूट जाता है वो आप कैचअप कर सको। हाँ, तो ये बहुत जरूरी है आपके लिए। और मैंने ये प्लान जो बनाया वो कितने घंटे के लिए बनाया है, वो सात से आठ घंटे आपको डेली पढ़ना है, या फिर आप सात से आठ घंटे डेली, कभी कभी क्या होता है ना छह घंटे का पढ़ पाते हैं, लेकिन दूसरे दिन आप दस घंटे पढ़ लिए, तो आप एक लेके चलो फिफ्टी आवर्स पर वीक। मैंने बोला वीकली डिसाइड करो, आप सारी चीजें वीकली वीकली डिसाइड करो, तो आपको पचास घंटे वीकली अगर आपका बन रहा है, आप फोर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव आवर्स पढ़ रहे हो वीकली, आप बहुत अच्छे हो, आप बहुत आगे हो, आप टॉप वन परसेंट में कवर हो रहे हो। कितने? टॉप वन परसेंट में आप कवर हो रहे हो और आपका पेपर निकलेगा, देख लेना आप। हार्डवर्क बहुत इंपॉर्टेंट है और इस प्लान को चिंता मत करो, आप टॉप वन परसेंट है ना, जितने भी इस वीडियो को देख रहे हैं उसमें से वन परसेंट ही फॉलो कर पाएंगे और कोई फॉलो ही नहीं कर पाएगा, आप देख लेना। हम्म, अब सिलेबस की बात करूं, आप कह रहे थे कि सर यूनिट वन और यूनिट फोर हमें हम कितने दिन में खत्म करनी है? दस दिन में। अब कैसे? देखो यूनिट वन में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, इसकी formation, characteristics, basic structure, important amendments, amendment factual है कंप्लीटली, बेसिक स्ट्रक्चर एक घंटे का चैप्टर है, ओके, वन आवर का ओनली, कैरेक्टरिस्टिक और फॉर्मेशन ये भी आपका दो से तीन घंटे का, दो से तीन घंटे का, तो ये आपका टोटल मिला के भी आपका चार से पांच घंटे में खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है। Second conceptual element, objectives, fundamental rights, ये सबसे बड़ा है, ठीक है। बाकी फंडामेंटल ड्यूटीज और डीपीएसपीस, ये डीपीएसपीस, ये देखो फंडामेंटल ड्यूटीज आपका एक लेक्चर है, कहीं पर भी आप देखोगे एक लेक्चर में फंडामेंटल ड्यूटीज खत्म है। हम्म, और सेकंड डीपीएसपीस आपका इसमें भी एक मैक्सिमम दो लेक्चर खत्म है, आप खुद से पढ़ोगे तो एक ही में काम हो जाएगा आपका। बाकी ये थोड़ा सा बड़ा है, सेंटर सेंट्रल स्टेट रिलेशंस, फिर supreme court, high court, judicial review, judicial activist, Lok Adalat, public interest litigation, PIL जिसे कहते हैं ये। तो आप स्टार्टिंग के पांच से छह या मैक्सिमम सेवन डेज में ये पूरी यूनिट खत्म कर सकती हो, ठीक है। आप करके देखना, आप आठ से दस घंटे पढ़ोगे ये यूनिट इजीली खत्म होगी। मेरा एक्सपीरियंस मैं बोल रहा हूं आपको, एवं ही नहीं बोल रहा हूं कुछ भी। अब सात दिन में, छह से सात दिन में हमने ये खत्म की। और फोर्थ यूनिट मैंने क्यों बोला उसके साथ पढ़नी है, देखो इसमें क्या है, reorganisation of state 1956 and foundation of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh की पॉलिटी है इसके अंदर, ठीक है, पार्टीशन ऑफ मध्य प्रदेश ये पढ़ना है। बाकी गवर्नर, जैसे आप लक्ष्मीकांत बुक फॉलो कर रहे हो मान लो, तो गवर्नर चाहे यार वो एमपी का हो, ठीक है, चाहे वो राजस्थान का हो, चाहे वो कहीं का भी हो, कोई फर्क पड़ता है क्या? गवर्नर की पावर्स तो सेम रहने वाली है ना, सेंट्रली तो सेंट्रली तो डिसाइड करता है। तो गवर्नर आपको फर्स्ट यूनिट के साथ इसलिए पढ़ना है, वहां पे जब आप पढ़ोगे ना प्रेसिडेंट वगैरह तो उसके साथ ही आप गवर्नर पढ़ लोगे। बाकी स्टेट लेजिस्लेचर ऑफ मध्य प्रदेश, हम्म अब जब आप पार्लियामेंट पढ़ोगे तो पार्लियामेंट की 90% चीजें स्टेट लेजिस्लेचर में अप्लाई होती हैं। सेम जैसा पार्लियामेंट में वैसा ही स्टेट लेजिस्लेचर में। आपने एक बार पार्लियामेंट पढ़ लिया, स्टेट लेजिस, हाँ पार्लियामेंट थोड़ा बड़ा चैप्टर है, कम से कम पांच घंटे का यूट्यूब पे है लक्ष्मीकांत का, ओके, वो आप देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा। हम्म या फिर आप जो बुक फॉलो कर रहे हैं आप उसको ही फॉलो कर सकते हैं। तो पांच घंटे का जब आप ये देखोगे ना तो आपका फिर आपको ये इसका वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी स्टेट लेजिस्लेचर का, ओके। इसको सिर्फ आप मुश्किल से एक घंटे में कवर कवर कर दोगे, एक घंटे में। बाकी हाई कोर्ट ऑफ मध्य प्रदेश, भाई हाई कोर्ट तो हम यूनिट वन में पढ़ चुके हैं ना, supreme court, high court, high court तो सबका एक है, इंटीग्रेटेड जुडिशरी है ना हमारी। हमारी कैसी जुडिशरी है? इंटीग्रेटेड, नॉट फेडरल कि भाई स्टेट के लिए अलग है, ठीक है, और सेंटर के लिए अलग है, ऐसा नहीं है। हमारी तो इंटीग्रेटेड है। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है कि सबसे नीचे सबऑर्डिनेट कोर्ट, उससे ऊपर हाई कोर्ट, उससे ऊपर आपका सुप्रीम कोर्ट, यही तो है, यही तो हायरार्की होती है। तो ये होते हैं इंटीग्रेटेड, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इस चीज के लिए अलग है एक कोर्ट, इस चीज के लिए सेंटर के लिए अलग है, स्टेट के लिए अलग है, ऐसा कुछ नहीं है। एक ही सीक्वेंस है, इंटीग्रेटेड कोर्ट है हमारे। बाकी अकाउंटेबिलिटी एंड राइट्स, बाकी इनके बारे में आपको पढ़ना है, competition commission, schedule caste commission, schedule tribes commission, मुश्किल से हाफ एफ मतलब तीस तीस मिनट के हैं ये। आप नेट पर डालो शेड्यूल ट्राइब्स कमीशन, यूपीएससी डाल दो, आपको पूरा एक पेज में ये बना चलाएगा। ये कॉपी पेस्ट करो, एक बार पढ़ लो, खत्म कहानी, बस आपको ये करना है। तो यूनिट वन एंड फोर हो गया, दस दिन के अंदर ये आप इजीली खत्म कर सकते हो, मुझे पता है। और जो नहीं कर पाएंगे तो भैया उनके तो फिर क्या ही कहने। बाकी मैंने बोला आपकी एक दिन के अंदर आपको करना है यूनिट टू खत्म, कितना, वन डे के अंदर। अब आप कहोगे वन डे के अंदर यार इतना बड़ा कैसे खत्म हो जाएगा, आपको देखो मैं दिखाता हूँ। Election commission of India, ECI के बारे में पढ़ना है, ठीक है, दो पेज का है मुश्किल से टॉपिक। यहाँ पे कैग के बारे में पढ़ना है, ये भी एक पेज का है। कैग डालो, यूपीएससी डालो, या लक्ष्मीकांत की बुक डालो, इलेक्शन कमीशन दो तीन पेज में दिया है, कैग दो तीन पेज में दिया है, यूपीएससी दो तीन पेज में दिया है, एमपीपीएससी आपके एमपी की बुक में मिल जाएगा, ठीक है, नीति आयोग ये भी दो तीन पेज में दिया है, बात ही खत्म भैया। दो तीन पेज, दो तीन पेज ही तो पढ़ने हैं, क्यों नहीं खत्म होगा। और नेट पे डालोगे तो आपको एक एक पेज में इसके नोट्स मिल जाएंगे बढ़िया प्रॉपर। हम्म अब यहाँ पर role of caste, religion, class, ethnicity, language, gender, अब सबके रोल आपको डिफाइन करने हैं। तो आप नेट पे क्या करोगे, डालोगे role of caste, role of caste in Indian politics, बस ये डालो आप, role role of caste in Indian politics, UPSC डाल दो, आपको वहां पे उसका आंसर मिल जाएगा। इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट उठा लो, नेगेटिव याद रखना, ऐसे नोट्स बनाने हैं, कुछ पॉजिटिव पॉइंट उठा लो, एक इंट्रो देख लेना उसमें, एक कंक्लूजन देख लेना, बस इतना करना है आपको, इतना ही नोट्स बनाने हैं। और याद रखो आपको मैक्सिमम दस टेन मार्कर के लिए तो बनाने हैं, ठीक है। दस मार्क्स का जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है सिर्फ उसी के लिए तो आपको बनाना है। आपको दस मार्क्स दो सौ वर्ड से ऊपर तो जाना ही नहीं है किसी में, तो आप मैक्सिमम तीन सौ वर्ड का बनाओ बस, उसमें से आपको दो सौ वर्ड लिखना है दो सौ लिख दो, साठ वर्ड लिखना है साठ वर्ड उठा के लिख दो, जैसा भी क्वेश्चन आएगा। ओके, तो ये इसलिए मैं कह रहा हूं। और फिर क्या है, political parties and voting behaviour Indian politics, civil society and mass movement, issues related to national integrity and security. भाई साहब सिर्फ एक इशूज नेशनल इंटीग्रिटी के क्या इशूज हैं और सिक्योरिटी के क्या इशूज हैं, एक एक पेज की सारी चीजें हैं, इससे ज्यादा आपको कुछ इसमें करने की जरूरत नहीं है, वन डे में इजीली हो जाएगा। अब भाई नहीं कर पाओ तो पता नहीं, लेकिन ये हो जाता है। ओके, मैंने एक दिन में किया, मैं तो ये बहुत जल्दी कर सकता हूँ इसको, मतलब पाँच छः घंटे लगेंगे आपका ये खत्म हो जाएगा। बाद में नोट्स को अच्छा करते रहेंगे, जब हम एमसीक्यू करेंगे उसमें से कुछ अगर पॉइंट मिला उसको उठा के रख लेंगे यार, क्यों इतना टेंशन लेना है पहली बार में, हम्म कि नहीं मुझे परफेक्ट नोट बनाते हैं। देखो परफेक्ट नोट जैसा कुछ नहीं होता, याद रखो। अब यूनिट थ्री, मैंने यूनिट थ्री को कितने दिन दिया, आई थिंक फोर डेज, और यूनिट फाइव को फाइव डेज। हम्म तो यहाँ पे ये हो गया यूनिट थ्री। एक सेकंड एक सेकंड, मुझसे लग रहा है यहाँ पे कुछ मैंने गलत लिख दिया क्या, और ये यूनिट फाइव है, ये यूनिट फाइव है, ये यूनिट फाइव है, फाइव डेज में यूनिट फाइव है, ठीक है। वन एंड फोर यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे, सेकंड और थर्ड यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे, सेकंड को फोर डेज दिए। Okay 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 okay, चलिए हम्म इसको फोर डेज, अब सॉरी इसको इसको फोर डेज हम देंगे। Salient features of democracy, political representation, participation of citizen in the decision making process. अब आप कहोगे सर कि इसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ना, सच में और कुछ नहीं पढ़ना इसके अलावा, ठीक है। आप जब पॉलिटी का मैंने एनालिसिस किया था ना ये पेपर का, तो उसमें दिख रहा था आपको क्लियर कि जो आपके सिलेबस में दिया है उसी वजह से क्वेश्चन पूछे, जैसे जैन जैसे जयप्रकाश नारायण जी के बारे में पूछा, महात्मा गांधी की पॉलिटिकल थ्योरीज क्या थी, जवाहरलाल नेहरू की पॉलिटिकल थ्योरीज क्या थी, कुछ नहीं है, नेट पे डालो कि कौटिल्य पॉलिटिकल थ्योरीज, ठीक है, तो बस आपको कौटिल्य के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। देवी अहिल्याबाई के बारे में सामने, अगर कोई बुक फॉलो कर रहे हो तो उसमें तो ये सारी चीजें दी होंगी, जितने भी ये कौटिल्य, देवी अहिल्याबाई होलकर, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ, सब कुछ दिया होगा। Role of media and problems, net पर डालो, यूपीएससी लिखो, खत्म कहानी, वहीं पे मिल जाएगा role of media and problems क्या है, ठीक है। इसके नेगेटिव भी देख लेना, पॉजिटिव भी देख लेना। Okay, community, CBO, NGO, self help groups, बस आप सेल्फ हेल्प ग्रुप्स यूपीएससी डालो, खत्म कहानी। एनजीओ, यूपीएससी डालो, खत्म कहानी। बस आपको एक एक दो दो पेज के नोट्स यहीं से मिल जाएंगे, क्लियर कट। और आप कोई बुक फॉलो कर रहे हैं फिर तो दिक्कत ही नहीं है, उसमें से पढ़ लो, ठीक है। कुछ आपको इंपॉर्टेंट लगे हाईलाइट कर लो बस। और salient feature of democracy, political representation, participation of citizen in the decision making process, ये आप किसी भी बुक से देख सकते हैं, जो भी आप फॉलो कर रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड फाइनल हमारा क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मध्य प्रदेश, इसके लिए देखो एक बुक आती है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ये यूपीएससी की बुक आती है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल, मैं जिसमें से किया था, ठीक है। या आप जो भी बुक फॉलो कर रहे हैं आप उससे कर सकते हो इसको, लेकिन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बुक आती है उसमें आपको सारी चीज़ें इसके बारे में मिल जाएंगी, वैसे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाएंगी। और वैसे भी ये rural rural local self government Madhya Pradesh वगैरह, Panchayati Raj organisation, power self, urban self, local self government और पंचायती राज वगैरह तो आपके उसमें भी दिया है, जो एमपीजीके की बुक है उनमें भी आपको ये मिल जाता है, पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ एमपी, वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ऑब्वियस सी बात है, तो ये पढ़ सकते हो, ठीक है। Political scenario of Madhya Pradesh, upliftment और ट्राइबल बैकवर्ड, इनकी क्या पॉलिसीज वगैरह हैं गवर्नमेंट की, नक्सलाइट प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, deprived classes, issues related to Naxalite problem. हमारे एमपी में नक्सलाइट प्रॉब्लम उतनी ज़्यादा नहीं है, याद रखो, छत्तीसगढ़ वगैरह में थोड़ी ज़्यादा है, तो that's why. Contribution of women in politics of Madhya Pradesh, भाई सीधे मेंस का टॉपिक है, कंट्रीब्यूशन ऑफ वुमेन पॉलिटिक्स में क्या है मध्य प्रदेश में, नेट पर डालो मिल जाएगा। Current issues in politics of Madhya Pradesh, net पर डालो मिल जाएगा। कदम कहानी मध्य प्रदेश से रिलेटेड नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें इसमें तो आपको जनरल में लिखना है ना, कुछ एग्जाम्पल उठा के मध्य प्रदेश के डाल दो, बस इतना करना होता है आपको। तो इसके लिए मैंने कितने दिए, five days, more than sufficient है। टॉपिक वाइज टॉपिक जाना है तभी ये खत्म कर पाओगे, आपको कोई बुक उठा के पूरी पढ़ने नहीं लग जानी एक लाइन से कि मैंने यूपीएससी वाली पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बुक बता दी तो आप पढ़ने ही लग जाओ, ठीक है। आपके रेफरेंस के लिए फिर भी मैं इस बुक को अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, उसकी आप टेंशन मत लीजिए। तो दैट्स ऑल, प्लान को फॉलो कीजिए, प्रोसेस को ट्रस्ट कीजिए, ठीक है। मैं आपका साथ नहीं छोड़ने वाला, डोंट वरी, जो आपको चीजें बताई हैं वो सारी आपको प्रोवाइड करूंगा, आप बस प्रोसेस को फॉलो करते रहिए। बाईस दिन में खत्म करना है मतलब करना है, और जिसको साथ में दो सब्जेक्ट लेके चलना है उसे 45 डेज में इकोनॉमी प्लस पॉलिटी दोनों ही खत्म करनी है, ठीक है। कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो, टेलीग्राम चैनल पर लिख दो, मैं आपको उस डाउट का सॉल्यूशन जरूर दूंगा, चाहे वो किसी भी टॉपिक से रिलेटेड हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर्सनल प्रॉब्लम हो वो भी आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, आई होप सो आपको सारा प्रोसेस समझ में आएगा, पूरी स्टडी समझ में आई होगी। Thank you very much.